अब हरियाणा में अभी बोला बो, योगी जी ने बोला और जहां जहां वो गए वहां पर बीजेपी को कामयाबी भी मिली। तो एक किस्म का जो पहला वाटर टेस्टिंग इसकी जो थी वो हो चुकी हरियाणा के इलेक्शन के अंदर, शायद इसीलिए इसको इतने मेजर पैमाने पर लॉन्च करने की तैयारी है महाराष्ट्र में।
देखिए, मुझे मैं इसे राजनीति के चश्मे से नहीं देखता, मुझे इसमें
आप तीनों ने कोई इस प्रोग्राम से पहले आपस में मीटिंग की है क्या?
नहीं, मैं राजनीति से नहीं देख रहा हूँ।
हम्म, नहीं नहीं क्या मतलब?
उन्होंने राजनीति से देखा है। आ, मैं देखिए, कुछ चीज़ें होती हैं जो हम लोग ज्योमेट्री में पढ़ाते हैं और पढ़े रहे हैं, कुछ चीज़ें होती हैं स्वयं सिद्ध प्रमेय, उसको आपको सिद्ध करने की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे तीन कोण है तो तीनों को मिला करके 180 डिग्री होगा त्रिभुज का। तो यह एक, मैं योगी जी के इस नारे को मत देखिए, जैसा कि प्रदीप जी ने कहा, यह राष्ट्र राष्ट्र को जोड़ने का संकल्प सूत्र है। इसे मूल सूत्र हम मूलाधार की तरह हम लौट रहे हैं। और यही बात आद्य सरसंघ चालक परम पूजनीय हेडगेवार जी ने दिया था राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को। हिंदू संगठित रहेगा तो हम इस देश का उद्धार होगा, हिंदू विघटित होगा तो जिस प्रकार से इतिहास में हमें पराजय मिला है वो उस पराजय को हमको देखने के लिए मिलेगा और हम खंडित होंगे। मैं बार बार ये जिक्र करता हूँ, कई बार लोग, हमारे मित्र लोग कहते हैं कि आखिर हिंदू इतना दिन में मिटा नहीं। कैसे नहीं मिटा भाई? हमारी सीमाएं ईरान तक जाती थीं, हमारी सीमाएं बर्मा और रंगून तक हुआ करती थीं।
हम्म
आज हम कितना सिमट गए हैं, जिसे आप कहते हैं गजवाए हिंद होना, आपका दो तिहाई हिस्सा गजवाए हिंद हो चुका है। अफगानिस्तान में आप खत्म हो चुके, अफगानिस्तान में आपको न मस्जिद न, न मंदिर बचे हैं न गुरुद्वारे बचे हैं। पाकिस्तान में हमारे हजारों मंदिर होते थे, आज गिनती पर गिन करके 25 या 32 मंदिर वहां पर बच गए हैं। बांग्लादेश की स्थिति आप देख रहे हैं। तो ये तो इसका एक पक्ष हुआ। महत्वपूर्ण बात है कि हिंदू समाज यदि विघटित रहा तो आने वाले दिनों में शक्तियां हमें तोड़ करके रख देंगी और वो यही चाहती हैं। और इसका इसीलिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने कहा भाई हिंदू समाज को संगठित करो। हिंदुत्व राष्ट्रीय बोध है, ये राष्ट्रीय बोध जितना तत्व मजबूत होगा उतना ही ये देश मजबूत होगा।
हम्म ये तो इस नारे में वो दम है,
मैं कह रहा हूं इस नारे, देखिए कोई नारा एक्सेप्ट कब होता है? जब जमीन उसकी तैयार रहती है। जमीन तैयार कब होता है? जब लोगों का मन तैयार होने लगता है। जब आडवाणी जी ने कहा कि ये छद्म धर्मनिरपेक्षता है, तो बड़ा लोगों ने कैच कर लिया इसको, स्यूडो सेकुलरिज्म।
स्यूडो सेक्युलरिज्म,
क्यों? क्योंकि जो, हाँ, जब इतने दिनों में कांग्रेस पार्टी के सेकुलरिज्म को लोगों ने कहा, बोला आडवाणी जी जो जा रहे हैं बोल रहे हैं, बात तो बड़ा सच्चाई है।
ये उन, ये, ये उनका दिया हुआ था। हाँ। अच्छा,
ये कांग्रेस पार्टी साहबानों के मुद्दे पर तो ऐसे कर देती है, मुस्लिम धमकी देते हैं और ये पैरों उनके घुटने टेक करके देती है। ये आज ये लोग जो है शाही इमाम के पास मस्जिदों में जाकर के घुटने टेकते हैं और ये कहते हैं सेकुलरिज्म है। और जहां हमारे भगवान राम की पुण्य भूमि है वहां पर एक बर्बर आता ताई आकर के हमारे मंदिर को तोड़ करके ऐसे चालीस हजार मंदिरों को तोड़ दिया है और उस पर हम अपने भगवान के मंदिर की प्रतिस्थापना करना चाहते हैं तो उसका ये विरोध कर रहा है और कांग्रेस पार्टी ऐसे तत्वों के साथ खड़ी हो जाती है। तो उसके लिए पहले जमीन तय, आपने देखा होगा कि आ, केजरीवाल ने ऑड इवन लाया नारा। ऑड इवन नारा से पहले आपने देखा था कई बार टेलीविजन पर फेफड़ों का दिखाया गया कि इतना प्रदूषण हो गया है कि आपके फेफड़े पहले ऐसे लाल हुआ करते थे, अब ये काले हो गए हैं। सब कोई डर गया, अरे यार हमें भी फेफड़े का कैंसर हो सकता है, हमें भी ब्रीदिंग को प्रॉब्लम हो सकता है, चलो ये ला रहा है, हमारे भले के लिए ला रहा है। ये वैसा ही कुछ संदेश है कि यदि तुम बटे तो तुम बांग्लादेश की स्थिति तुम्हारी होगी, पाकिस्तान में जो तुम्हारी स्थिति हुई थी, अफगानिस्तान में तुम्हारी स्थिति हुई थी, और आज के दिनों
अरे वहां क्यों जा रहे हैं? जम्मू कश्मीर।
जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर तो छोड़िए, आज के दिन में आप पश्चिम बंगाल का एक हिस्सा उसी स्थिति में आ गया है। आप पश्चिमी उत्तर प्रदेश का एक हिस्सा योगी सरकार आज आप माइनस कर दीजिए, फिर आप देखिए तहलके क्या होते हैं।
तो आप कह रहे हैं ये सारी वो जमीन है जो तैयार हो गई इस नारे के लिए।
आप जो पश, आप आसाम का एक हिस्सा आप हेमंत विश्व शर्मा को माइनस कर दीजिए, फिर आप देखिए इस देश में क्या तमाशा होता है। बिहार के अंदर जो सीमांचल क्षेत्र है, आप वहां वही तमाशा आप देखेंगे। तो ये पूरा देश आज एक ढंग से उस सिकंजे के अंदर आकर के खड़ा हो गया है, जहां पर एक बार लगता है कि इन ताकतों के को यदि एक बार यदि जम कर करके इनके साथ यदि मुकाबला नहीं किया गया, ऐसी विघटित करने वाली ताकतों के साथ हिंदू ताकत यदि समेकित होकर के इकट्ठा नहीं होता है तो देश का भला नहीं होगा।
हम्म हम्म ठीक सर, एक बड़ी।